नमस्कार, Manu delsaria classes में आपका स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे अजमेर ज़िले के जितने भी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं उन इम्पोर्टेंट क्वेश्चनों को। तो अपना पहला क्वेश्चन है कि अजमेर में बाल संसद की स्थापना कहाँ की गई? तो अजमेर में जो बाल संसद है उसकी स्थापना की गई थी तिलोनिया में। नेक्स्ट अपना क्वेश्चन आता है कि एस डब्ल्यू आर सी, जिसे जिसकी फुल फॉर्म है सामाजिक कार्य शोध केंद्र, किस स्थान पर है? तो एस डब्ल्यू आर सी है वो तिलोनिया में ही है। तो अजमेर में बाल संसद की स्थापना कहाँ की गई? तिलोनिया में की गई। और एस डब्ल्यू आर सी भी कहाँ पे है? तिलोनिया में है। नेक्स्ट है कि अब्दुल खां का मकबरा स्थित है, तो अब्दुल खां का मकबरा है वो अजमेर में ही स्थित है। नेक्स्ट है हैप्पी वैली स्थित है, तो हैप्पी वैली है किशनगढ़ अजमेर में। नेक्स्ट अपना आता है कि सूर्य उद्यान स्थित है, तो सूर्य उद्यान स्थित है अजमेर में। नेक्स्ट है कि एहड़ा एवं सुखपुरा स्थान क्रमशः किन जिलों में है? अहेड़ा एवं सुखपुरा, तो अहेड़ा एवं सुखपुरा अजमेर और टोंक में है। यहाँ पे ये जो स्थान है एहड़ा और सुखपुरा जो अजमेर और टोंक में है, उन स्थानों पर गुप्तकालीन सिक्कों का क्या मिला है? भंडार मिला है, जिसे भंडार को क्या बोलते हैं? दफीना भी बोलते हैं। तो गुप्तकालीन सिक्कों का भंडार या दफीना कहाँ मिला है? अजमेर और टोंक के दो जिले हैं, एहड़ा और सुखपुरा। एहड़ा तो अजमेर का है और सुखपुरा है टोंक का। नेक्स्ट आता है कि अजमेर स्थित दिगंबर जैन संप्रदाय की प्रसिद्ध छतरियां हैं, तो है आतेड़ की छतरियां। नेक्स्ट है कि आमेर के राजा मानसिंह द्वारा अजमेर में निर्मित महल जो वर्तमान में होटल सरोवर के रूप में जाना जाता है, तो उसका नाम है मान महल। नेक्स्ट आता है कि राजस्थान के एकीकरण के दौरान अजमेर का राजस्थान में विलय कब किया गया था? तो अजमेर का विलय हुआ था एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन को। नेक्स्ट है कि अकबर के दौलत खाने के नाम से प्रसिद्ध दुर्ग कौन सा है? तो अकबर के दौलत खाने के नाम से प्रसिद्ध दुर्ग है मैगजीन दुर्ग। बिशप हार्बर ने अकबर के किले को सूर्य का क्या बताया है? जिब्राल्टर भी कहा है। क्या कहा है? पूर्व का जिब्राल्टर भी कहा गया है इसको। नेक्स्ट है कि किसने ब्रज भाषा में कव्वाली की प्रथा आरंभ की थी? तो किसने की थी? मोइनुद्दीन चिश्ती ने ब्रज भाषा में कव्वाली कव्वाली की प्रथा को आरंभ किया था मोइनुद्दीन चिश्ती ने, जिनका संबंध कहाँ से है? अजमेर से है। अजमेर की ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की जो दरगाह है उसमें उर्स का आयोजन किया जाता है, जो किस वजह से मनाया जाता है? मोहम्मदीन चिश्ती की मृत्यु की बरसी के रूप में उस उर्स को मनाया जाता है।
नेक्स्ट है कि यदि किसी वाहन की रजिस्टर संख्या R H zero one C nine nine zero nine है तो वह वाहन किस जिले से पंजी पंजीबद्ध होगा? तो आर जे जीरो वन, ये है अजमेर के नंबर। जहांगीर द्वारा अजमेर में निर्मित हाथी भाटा किस पद्धति पर निर्मित है? तो हाथी भाटा निर्मित है पर्शियन पद्धति। नेक्स्ट है कि अजमेर में स्थित अकबर की सराय का दूसरा नाम है, तो उसका दूसरा नाम है गणपतपुरा। अकबर द्वारा इसका निर्माण बाहर से आने वाले तीर्थ यात्रियों के ठहरने के लिए सराय के रूप में कराया था, जिसका दूसरा नाम क्या है? गणपतपुरा। नेक्स्ट है कि मदार गेट बालाजी का मंदिर किस जिले में स्थित है? तो मदार गेट बालाजी का मंदिर स्थित है अजमेर में। दादा बाड़ी का निर्माण किसकी स्मृति में करवाया गया? तो दादा बाड़ी का निर्माण करवाया गया था जीन दत्त सूरी की स्मृति में। नेक्स्ट है कि सोहन जी की नसियाँ कहाँ स्थित हैं? तो सोनी जी की नसियाँ, सोनी जी की नसियाँ स्थित है अजमेर में। इसके दो भाग हैं, एक तो एक नसिया जी और दूसरा है स्वर्ण नगरी कहलाता है। सोनी जी की नसिया नाम से विख्यात सिद्धकूट का शिलान्यास 10 अक्टूबर अठारह ईस्वी को सेठ मूलचंद सोनी ने करवाया था। इस वजह से इसको क्या कहते हैं? सोनी जी की नसिया भी कहा जाता है। तो इसका शिलान्यास आपको याद रखना है, मूलचंद सोनी ने करवाया था। इसके दो भाग है, एक तो नसिया जी है और दूसरा है स्वर्ण नगरी। बापूगढ़ किस जिले में स्थित है? तो बापूगढ़ अजमेर में स्थित है। या हनुमान जी का एक पुराना मंदिर बना हुआ है बापूगढ़ में, जो मराठा सरदार बापू सिंधिया के नाम पर बापूगढ़ कहलाता है। बापू सिंधिया ईस्वी आई थी अठारह सौ सोलह से लेकर अठारह सौ अठारह ईस्वी तक अजमेर का गवर्नर रहा था बापू सिंधिया। तो बापूगढ़ किस जिले में स्थित है? अजमेर में स्थित है। यहाँ हनुमान जी का एक पुराना मंदिर है जो मराठा सरदार बापू सिंधिया के नाम पर क्या पड़ गया? बापूगढ़ कहलाया। ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती की दरगाह का निर्माण किसने प्रारंभ करवाया था? तो गयासुद्दीन खिलजी ने करवाया था। नेक्स्ट है कि अजमेर स्थित मेयो कॉलेज की स्थापना कब हुई? तो अठारह ईस्वी में हुई थी। नेक्स्ट है कि विग्रहराज चतुर्थ द्वारा निर्मित पाठशाला को कुतुबुद्दीन ऐबक द्वारा द्वारा तोड़वाकर उक्त स्थान पर किसका निर्माण करवाया गया? तो अढ़ाई दिन का झोंपड़ा। तो ये आपको सारी चीज़ें इसमें याद रखनी है कि विग्रहराज चतुर्थ द्वारा निर्मित पाठशाला थी, उस पाठशाला को कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा तुड़वा तुड़वा कर उक्त स्थान पर बनवाया बनाया गया था अढ़ाई दिन का झोंपड़ा। राजस्थान में सर्वाधिक फेल्सपार खनिज किस स्थान पर पाया जाता है? तो फेल्सपार पाया जाता है ब्यावर अजमेर में, सर्वाधिक राजस्थान में।
अजमेर में निम्बार्क संप्रदाय का प्रमुख केंद्र है तो है सलेमाबाद। नेक्स्ट अपना क्वेश्चन आता है कि फोय सागर झील का निर्माण करवाया। इससे कैसे भी घुमा फिरा के क्वेश्चन पूछा जाता है तो इसको आपको पूरा पढ़ना है फोय सागर झील के बारे में कि फोय सागर झील का निर्माण किसने करवाया था, तो नगर परिषद अजमेर ने करवाया था फोय सागर झील का निर्माण। इस झील का निर्माण अठारह सौ इक्यानवे बानवे के दौरान नगर परिषद अजमेर द्वारा अकाल राहत कार्यों के तहत करवाया गया था। अजमेर की नगर परिषद राजस्थान की क्या है, सबसे प्राचीन नगर परिषद भी है। तो ये अजमेर नगर परिषद की विशेषता है कि ये सबसे प्राचीन नगर परिषद भी है। फोय नामक इंजीनियर की इस झील के निर्माण में प्रमुख भूमिका रही थी तथा इन्हीं के नाम पर फोय सागर झील को बांडी नदी के कैचमेंट क्षेत्र पर बनाया गया था। तो नदी कौन सी है? <clears throat> बांडी नदी का क्या है, कैचमेंट क्षेत्र है। और फोय सागर इसका नाम रखा गया क्योंकि इस इंजीनियर का नाम था फोय। नेक्स्ट है कि चार बांस चौबीस गज अंगुली अष्ट प्रमाण था ऊपर सुल्तान है मत चूक चौहान। उक्त कथन किसके हैं? तो ये कथन है चंद्रबरदाई की। पृथ्वीराज चौहान की आयु मृत्यु के समय 26 वर्ष थी। अगर आयु पूछी जाए कि पृथ्वीराज चौहान की जब मृत्यु हुई थी उस टाइम उनकी उम्र थी 26 वर्ष। नेक्स्ट है राजस्थान का प्रथम पूर्ण साक्षर जिला, तो राजस्थान का प्रथम पूर्ण साक्षर जिला है अजमेर। नूर चश्मा किस जिले में स्थित है? तो नूर चश्मा स्थित है अजमेर में। नेक्स्ट है कि अजमेर स्थित मेयो कॉलेज की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? तो अजमेर में स्थित जो मेयो कॉलेज है वो लॉर्ड मेयो के द्वारा ही स्थापना की गई थी इसकी। सन अठारह सौ पचहत्तर ईस्वी में viceroy governor general Lord Mayo ने इसकी स्थापना की थी। प्रारंभ में इस कॉलेज में केवल राजकुमार ही पढ़ते थे। इसमें नाम आता है कर्नल वाल्टर। कर्नल वाल्टर क्या थे? कॉलेज की योजना के जनक थे। ओलिवर सेंट जॉन संस्था के प्रथम प्राचार्य थे। प्रिंस ऑफ वेल्स क्या थे? ये किंग एडवर्ड सप्तम के नाम से विख्यात हुए और इन्होंने इस संस्था को पूर्व का ईटन की संज्ञा दी है। तो ये सभी आपको चीज़ें याद रखनी है। कर्नल वाल्टर को कौन थे? कॉलेज की योजना के जनक थे ये कर्नल वाल्टर। और ओलिवर सेंट जॉन थे संस्था के प्रथम प्राचार्य थे Oliver Saint John. Prince of Wales थे, इन्होंने पूर्व का ईटन कहा है, इसको संज्ञा दी है। नेक्स्ट है कि फोय सागर के पास स्थित अजयपाल है, प्राचीन शिव मंदिर है अजयपाल। अर्णोराज द्वारा निर्मित इस शिव मंदिर के नीचे रूठी रानी का महल भी स्थित है। जहांगीर की बेगम नूरजहां बादशाह को बादशाह से रूठ कर क्या हो गई थी, चली गई थी और ये भविष्य में क्या कहलाई, रूठी रानी के नाम से प्रसिद्ध हो गई थी। नूरजहां के रूठ कर यहाँ रहने के कारण यह महल रूठी रानी का महल कहलाने लगा। तो प्राचीन शिव मंदिर है अजयपाल, फोय सागर के पास में स्थित है, अजयपाल है। अजयपाल क्या है, एक प्राचीन शिव मंदिर है। और इसी के नीचे क्या है, शिव मंदिर के नीचे किसका महल है, रूठी रानी का महल है। कृत्रिम झील विसलसर किस जिले में स्थित है? तो विसलसर स्थित है अजमेर में। इसका निर्माण शासक थे विसल देव के द्वारा करवाया गया था। इसमें आनासागर झील का पानी आता है। तो विसलसर झील का निर्माण किसने करवाया था? विसल देव ने करवाया था। जगह है अजमेर में और इसमें पानी आता है अनासागर झील का। नेक्स्ट आता है कि हिंदुओं का सबसे बड़ा तीर्थ स्थल माना जाता है तो पुष्कर को माना जाता है। अब पुष्कर के बारे में कुछ महत्वपूर्ण बातें हैं कि पुष् पुष्कर को राजप्रयाग का गुरु कहा जाता है। तो पुष्कर को क्या कहा जाता है? राजप्रयाग का गुरु कहा जाता है। ब्रह्मा जी का यज्ञ या ज्येष्ठ पुष्कर, मध्य पुष्कर और कनिष्ठ पुष्कर यानी बुढ़ा पुष्कर भी ये कहलाता है। कवि जयानक, कवि का नाम है कवि जयानक ने देखो क्या कहा है कि कश्मीर के प्रसिद्ध कवि हैं ये। उन्होंने पुष्कर में रहकर पृथ्वीराज विजय की रचना की है। तो पृथ्वीराज विजय की रचना किसने की है? जयानक ने की है, जो कहाँ के थे? कश्मीर के प्रसिद्ध कवि थे। ये पुष्कर में रहे थे और पुष्कर में रह के इन्होंने पृथ्वीराज विजय की रचना की थी कवि जयानक ने। अठारह ईस्वी में निर्मित रंग जी का मंदिर किस जिले में स्थित है? तो रंग जी का मंदिर स्थित है अजमेर में। अजमेर स्थित यह मंदिर वैष्णव पूजा वैष्णव पूजा रामानुज के लिए समर्पित है। इसका निर्माण अठारह सौ ईस्वी में सेठ पूर्णमल के द्वारा करवाया गया था। तो रंग जी के मंदिर का निर्माण किसने करवाया है? अजमेर में करवाया है सेठ पूर्णमल ने। नेक्स्ट है कि सालार गाजी का चिल्ला कहाँ स्थित है? तो सालार गाजी का चिल्ला स्थित है अजमेर में। अजमेर में बड़ा पीर, पीरा पीर का चिल्ला भी स्थित है। तो अजमेर में गाजी का चिल्ला, पीर या पीरा पीर का चिल्ला भी स्थित है अजमेर के अंदर ही। नेक्स्ट है कि अजमेर का वह स्थान जहाँ पांडवों ने अज्ञातवास के कारण अपना कुछ समय व्यतीत किया था, तो वह है पंचकुंड में। पंचकुंड अज्ञातवास के कारण पांडव कुछ समय तक इसी स्थान पर रहे थे। भगवान श्री राम भी चौदह वर्ष के वनवास के दौरान पंचकुंड आए और यहाँ मध्य पुष्कर के पास, जिसे गया कुंड भी कहते हैं, अपने पिता दशरथ के मोक्ष के लिए पिंडदान किया। इस स्थान को सुधा बाई भी कहते हैं। इसके पास ही ऐतिहासिक बुड्ढा पुष्कर भी स्थित है। तो पंचकुंड बहुत इंपॉर्टेंट जगह है। यहाँ पे कौन आए हुए हैं? श्री राम ने अपने चौदह वर्ष के वनवास में कुछ समय बिताया और पिंडदान भी दिया है। दशरथ के मोक्ष के लिए पिंडदान भी यहाँ पे किया है। और इसका दूसरा नाम इस इस स्थान को क्या कहा जाता है? सुद्धा बाई भी कहा जाता है। पंचकुंड का नाम नाम ही है सुद्धा बाई। नेक्स्ट है कि मिर्च उत्पादन के लिए प्रसिद्ध पिसांगन स्थान किस जिले में है? तो वो अजमेर में है। इस स्थान पर कालेसरा और सागरमती नदियों का संगम होता है पिसांगन में। खंडेलवाल सरावगियों की आनंदी माता के मंदिर के लिए प्रसिद्ध स्थित है, वो है नौसल। यह देवी सरावगियों की लवाड़िया शाखा तथा माहेश्वरियों की चितलांगिया शाखा की क्या है? कुल देवी है आनंदी माता।
तिलपट्टी उद्योग और कॉटन मिलों के लिए अजमेर का प्रसिद्ध स्थान कौन सा है? तो वह है ब्यावर। नेक्स्ट अपना क्वेश्चन आता है कि राज्य की प्रथम सूती वस्त्र मिल दी कृष्णा मिल ब्यावर की स्थापना की गई तो सेठ दामोदर दास द्वारा। नेक्स्ट है कि आनासागर झील के किनारे दौलत बाग का निर्माण कराया गया तो जहांगीर के द्वारा करवाया गया था। नेक्स्ट है कि सरगांव और करा करातिया झीलें किस जिले में स्थित है? तो सरगांव और करातिया झीलें स्थित हैं अजमेर में। घोड़े की मजार स्थित है तो घोड़े की मजार स्थित है मीरान साहब की दरगाह में। ये इंपॉर्टेंट है, पूछा हुआ क्वेश्चन है कि घोड़े की मजार स्थित का है तो मीरान साहब की दरगाह में स्थित है। नेक्स्ट अपना क्वेश्चन आता है कि अजमेर निवासी हरविलास शारदा ने किस वर्ष शारदा एक्ट पारित करवाया? तो पारित करवाया था उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में। नेक्स्ट अपना क्वेश्चन आता है कि माणिक्य लाल वर्मा के द्वारा मेवाड़ का वर्तमान शासन पुस्तक पुस्तक का प्रकाशन कहाँ से किया गया? तो माणिक्य लाल वर्मा के द्वारा मेवाड़ का वर्तमान शासन पुस्तक का प्रकाशन किया गया था अजमेर से। दारा शिकोह का जन्म स्थान राजस्थान के किस जिले में हुआ? तो अजमेर में हुआ था दारा शिकोह का जन्म स्थान। ये जो अजमेर से जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं आरपीएससी के द्वारा जो जितने भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं या किसी भी कंपटीशन एग्जाम में अजमेर से अगर क्वेश्चन पूछा जाता है तो यही आपको क्वेश्चन मिलेंगे। Okay, thank you for watching my video.